आज 27 अप्रैल है और जम्मू कश्मीर के होम डिपार्टमेंट का ऑर्डर आ चुका है। उस ऑर्डर के तहत फिर से 2G internet को 11 मई तक के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। उस ऑर्डर में कोई पर्टिकुलर इंसिडेंट नहीं बताया गया है, लेकिन वही जो पिछले ऑर्डर्स में कहा जाता था उसी बात को रिपीट किया गया है कि जो रिस्ट्रिक्शंस प्लेस की गई हैं वो इसीलिए की गई हैं क्योंकि हाई स्पीड इंटरनेट का इस्तेमाल करके प्रोवोकेटिव वीडियोस जो हैं वो सोशल मीडिया नेटवर्क्स के ऊपर सर्कुलेट की जाती है। साथ ही साथ रूमर मॉन्गरिंग और फेक न्यूज़ को प्रिवेंट करने के लिए जो है इंटरनेट रिस्ट्रिक्शंस रखी गई हैं और टेरर एक्टिविटीज़ की जो कोऑर्डिनेशन ऑनलाइन होती है उसे कंट्रोल करने के लिए टू जी इंटरनेट को ही एक्सटेंड किया गया है, फोर जी इंटरनेट रिस्टोर नहीं किया गया। साथ ही में कहा है कि रिसेंटली टेररिस्ट वायलेंस में जो है इंक्रीज़ नज़र आ रहा है और साथ ही साथ ये कहा गया है कि पाकिस्तान अभी भी टेररिस्ट रैंक्स की रिक्रूटमेंट के लिए इंटरनेट का इस्तेमाल कर रहा है, जिसकी वजह से फिर से 2G internet को ही एक्सटेंड किया है। साथ ही मैं आपको ये भी बता दूं कि आज 27 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट में भी पहले कहा गया था कि जो पीआईएल दर्ज की गई है फाउंडेशन फॉर मीडिया प्रोफेशनल्स के द्वारा कि 4G internet को जम्मू कश्मीर में रिस्टोर किया जाए, क्योंकि अब बच्चों की पढ़ाई सफ़र कर रही है, उसके अलावा जो मेडिकल प्रोफेशनल्स हैं वो भी सफ़र कर रहे हैं। उस पीआईएल की हियरिंग भी आज होनी थी, लेकिन उसे भी एडजर्न कर दिया गया है। कोई भी नई डेट अभी तक नहीं दी गई है कि नेक्स्ट हियरिंग कब होगी। तो आज के लिए फिर से यही बुरी खबर कि अभी भी 11 मई तक 2G internet जो है जम्मू कश्मीर में रहेगा, 4G internet restore नहीं होगा। और साथ ही में सुप्रीम कोर्ट में जो हेयरिंग है उसकी नेक्स्ट डेट अभी तक नहीं आई है, नहीं मालूम कि उस पीआईएल को कब सुना जाएगा। फिलहाल इस छोटी सी अपडेट से मुझे दीजिए इजाज़त, आप देखते रहें thestraightline न्यूज़।